नालंदा में पूजा कराने को लेकर गाउं के दो पक्षों में खूनी संघर्ष देखने को मिला, जहां दोनों पक्ष के बीच कुल एक दर्जन से अधिक लोग जखमी हो गए, जिन्हें इलाज के लिए सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया. वहीं इस मामले में पुलिस ने दोनों पक्ष से कुलचे लोगों को गिरफतार किया है. मामला बिहार थाना च्षेत्र के नकटपूरा गाउं का है, जहां शनिवार की देर शाम विश्वकर्मा पूजा में पंडित जी से पूजा कराने के विवाद को लेकर गाउं के दो पक्षों में भिंट हो गई. इस घटना में एक दर्जन लोग दोनों तरफ से घायल हो गए हैं, जिन्हें इलाज के लिए सदर अस्पताल लाया गया. धायलों में विकास कुमार, भासो यादव, सुरेंद्र यादव, संतोश यादव, बिंदू यादव, विरेंद्र यादव, मिथिलेश यादव सहित अन्य लोग शामिल हैं. मारपीट की सूचना पर पहुँची पुलिस ने दोनों तरफ से कुल छे लोगों को गिरफतार कर लिया है. बिहार थाना अध्यक्ष बिरेंद्र यादव ने बताया कि दो गुटों के बीच पूजा कराने की विवाद को लेकर मारपीट हुई थी. दोनों और से आवेदन प्राप्थ हुआ है. पुलिस ने त्वरित कारवाई करते हुए दोनों पक्षों के कुल छे लोगों को गिरफतार कर लिया गया है. कि पंडी जी के बोलाने के चलते भीवाद है। काईसी जीती? मार पीट हुआ हुआ हूँ सब वेवास्था में था वहीं पे. ठीक है. सब आदमी, सब वेवास्था में था, सब लाठी लेक था. आंतो CCTV फोटेज चेक करें. मेरा घर पे CCTV कमरा लगा हुआ काउन लाठी लेक आकर मारा है नहीं मारा है? सब चेक किया जाए, मेरा दस लोग गहायल है, पूजा को लेकर विवाद हुआ है, जी पूजा को लेकर विवाद हुआ है, मेरा नाम नितीज कुमर हुआ